नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। जदयू प्रदेश अध्यक्ष चुनाव को लेकर पार्टी में हलचल काफी ज्यादा तेज हो गई है और आपको बताएं कि आज ये पता चल जाएगा कि जदयू का अगला प्रदेश अध्यक्ष कौन होगा। आपको बताएं कि आज नामांकन की प्रक्रिया है और अगर एक से अधिक नामांकन दाखिल होते हैं तो फिर उस पद के लिए चुनाव भी कराए जाएंगे। लेकिन आपको मालूम होगा कि जनता दल यूनाइटेड nitish kumar की पार्टी है, यानी nitish kumar इसके सर्वे सर्वा हैं, जो कहते हैं वही होता है। और जनता दल यूनाइटेड की ये कभी परंपरा नहीं रही है कि एक से अधिक नामांकन हो, यानी कि जो व्यक्ति नामांकन करता है वही उस कुर्सी पर विराजमान भी होते नजर आता है। लेकिन इस बार प्रदेश अध्यक्ष की कमान किसे मिलेगी, इसकी चर्चा सबसे ज्यादा है। आपको ये भी पता होगा कि अभी जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश अध्यक्ष की कमान umesh kushwaha के हाथों में है और जो खबर मिल रही है उसके अनुसार पार्टी का नेतृत्व उनके काम से काफी ज्यादा संतुष्ट नजर आ रहा है। इसके अलावा कुढ़नी में उपचुनाव चल रहा है, वहां पर कुशवाहा समुदाय की तादाद भी काफी ज्यादा मानी जाती है और ऐसे में इस उपचुनाव के दौरान umesh kushwaha को कुर्सी से हटाकर जेडीयू कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहती और उम्मीद यही जताई जा रही है कि एक बार फिर umesh kushwaha ही प्रदेश अध्यक्ष के कार्यभार को आगे भी संभालते नजर आएंगे। लेकिन हमें इस पर भी सोचने की जरूरत है कि मुख्यमंत्री nitish kumar कब कौन सा फैसला ले ले, इसका दावा कोई नहीं कर सकता, क्योंकि umesh kushwaha जब पिछली बार प्रदेश अध्यक्ष बने थे तो उनके नाम की चर्चा भी नहीं चल रही थी। उनकी जगह पर पूर्व मंत्री रामसेवक सिंह की खूब चर्चा थी कि वो प्रदेश अध्यक्ष बनेंगे, लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar ने एक ऐसा फैसला लिया जिसको देखकर हर कोई हैरान रह गया, क्योंकि 2020 का विधानसभा चुनाव umesh kushwaha हार गए थे, बावजूद उन्हें प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंप दी गई। ऐसे में आज जब नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी और आखिरी पल तक देखना होगा कि नामांकन कौन करता है। ये मानकर चलिए कि एक से अधिक नामांकन जनता दल यूनाइटेड के चुनाव में नहीं होते हैं, खासकर प्रदेश और राष्ट्रीय स्तर के चुनाव में। और ऐसे में अगर जो नामांकन करेगा वही कुर्सी पर विराजमान भी होता नजर आएगा। लेकिन कुछ राजनीतिक विश्लेषकों का यह भी मानना है कि बिहार में अभी अति पिछड़ा कि सियासत काफी ज्यादा गर्म है। हो सकता है कि nitish kumar उसको भी ध्यान में रखकर कोई और बड़ा फैसला ले ले और कोई नए चेहरे को भी आगे लाकर सबके सामने रख दे। हालांकि ये केवल एक विश्लेषण जरूर लोग कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर चर्चा यही चल रही है और जो खबर मिल रही है उसके अनुसार umesh kushwaha हो सकता है कि एक बार फिर जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर आगे भी काम करते आपको नजर आए। आज सब कुछ साफ हो जाएगा और जो सस्पेंस जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश अध्यक्ष के पद को लेकर बरकरार है उससे पर्दा भी हट जाएगा। अगर एक से अधिक नामांकन होंगे तो आज ही चुनाव भी होगा, अगर एक ही नामांकन होगा तो फिर वो निर्विरोध जीत जाएंगे। देखते हैं आगे क्या होता है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।